साथियों, बाबा साब आमबेड करके कदमों पर चलते हुए, देश तेजी से घरीब, दलीद, पीडीद, शोशित, वंचीद, सभी के जीवन में बढ़लाव ला रहा है। बाबा साब ने समान अवसरों की बात की थी, समान अधिकारों की बात की थी, आज देश, जंदन खातों के जरिये हर व्यक्ति का आर्थिक समाविस कर रहा है। DBT के जरिये गरीब का पैसा सीधा उसके खाते में पहुँच रहा है। उसी प्रकार से जल जीवन मीशन के तहट गाउं में भी साप पानी पहुचाने का एक भरपूर मीशन मोड़ में काम हो रहा है। करोना का संकर आया तो भी देश, गरीब मद्दूर के लिए सबसे पहले खड़ा हुआ। दुनिया के सबसे बड़े वेक्सिनेशन प्रोग्राम में भी गरीब अमीर के आधार पर कोई भेदभाव नहीं है, कोई अंतर नहीं है। यही तो बाबा साब का रास्ता है, यही तो उनके आदर्श है, साथ यो बाबा साब हमेशा महिला ससरक्तिकरन पर बल देते थे और इस दिशा में उन्होंने अनेक प्रयास किये। उनके इसी वीजन पर चलते हुए देश आज अपनी बेटियों को नए नए अवसर दे रहा है। गर और स्कुल में सवचालेश से लेकर सेना में युद्ध की भुमिकनों तक देश की हर पालिसिक के केंदर में आज महिला हैं। इसी तरह बाबा साब के जीवन संदेश को जन जन तक पहुँचाने के लिए ही आज देश काम कर रहा है। बाबा साब से जुड़े स्थानों को पंच तिर्थ के रूप में विक्सित किया जा रहा है। कुछ साल पहले मुझे डॉक्टर अंबेड कर इंटरनेस्टन सेंटर के लोकारपण का आउसन मिला था। आज ये सेंटर सामाजी को आर्थिक विशव पर बाबा साब के जीवन पर रिशर्च के केंदर के रूप में उभर रहा है।